वेल, एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, पर एक पल के लिए आप इमेजिन कीजिए कि आपने अभी अपना नया नया demat account खुलवाया है। अब चाहे वो आपने अपना demat account Zerodha के साथ खुलवाया हो, या फिर आपने Upstox के साथ खुलवाया हो, या फिर आपने एंजल वन के साथ खुलवाया हो, या फिर आपने 5 Paisa के साथ खुलवाया हो, या फिर आपने Groww के साथ खुलवाया हो, या फिर कोई भी और आपने Broker के साथ अपना demat account खुलवा लिया। अब जब आपने demat account खुलवा लिया तो हम लोग demat account के थ्रू करते क्या? आप सबको पता है कि अगर हमारे पास demat account है तभी हम शेयर्स खरीद सकते हैं, एंड क्योंकि हमारा डीमैट कम trading account होता है तो हम दूसरा ट्रेड भी कर सकते हैं। तो अब आपने क्या किया हुआ था अपने demat account के थ्रू, आपने बहुत सारी कंपनीज के शेयर्स लिए हुए थे। आपने रिलायंस के शेयर्स ले लिए, आपने आईटीसी के शेयर्स ले लिए, आपने टाटा मोटर्स के शेयर्स ले लिए, आपने ओएनजीसी के शेयर्स ले लिए, आपने बहुत सारे शेयर्स लेके रखे हुए हैं, आपकी बहुत मोटी investment लगी हुई है। दूसरा, आप ट्रेड करते हैं तो आपके demat account में बैलेंस पड़ा हुआ है, यहाँ पे ट्रेडिंग बैलेंस पड़ा हुआ है, मान लेते हैं 5 लाख रुपए यहाँ पे आपके पड़े हुए हैं और 1 करोड़ रुपए के आपने शेयर्स लिए हुए हैं। सो मच ना, 1 करोड़ रुपए के शेयर्स लिए हुए हैं, 5 लाख रुपए यहाँ पे पड़े हुए हैं। अब मैंने क्योंकि बोला ऐसा आपको कि आप इमेजिन कीजिए, हाइपोथेटिकल है कि आपने जिस भी Broker के साथ अपना demat account खुलवाया हुआ है वो Broker भाग जाता है, वो Broker भाग गया, वो कंपनी बैंकरप्ट हो गई, कंपनी बंद हो गई। अब हाथ खड़े कर दिए Broker ने कि भैया हम रिस्पॉन्सिबल नहीं है, हमारी तो कंपनी डूब गई। अब आप कहोगे कि सर फिर हमारे शेयर्स का क्या होगा, हमने जो पैसा डाला हुआ है इन शेयर्स में, क्या ये पैसा डूब जाएगा? दूसरा सवाल, आप ट्रेड करते हो, यहाँ पे पैसा पड़ा हुआ है, मैंने एग्जाम्पल दिया 5 लाख रुपए पड़े हुए हैं, इस पैसे का क्या होगा? ये तो आपने Broker को ही तो दिए थे। तो अब आपके दिमाग में अगर ये सवाल आ रहा है तो इसका आपको अभी जवाब मिलने वाला है। क्या आपको जवाब चाहिए? सी, कभी ना कभी हमारे मन में सवाल जरूर आता है। आप में से कई सारे लोगों ने ये क्वेश्चन भी पूछा था कि अगर Upstox भाग गया तो क्या होगा, अगर Groww बंद हो गया तो क्या होगा, 5 Paisa भाग गया, पैसा लेके चला गया तो क्या होगा। कुछ भी हो सकता है, आपको ऐसा लग रहा होगा कुछ भी हो सकता है, बट ऐसा नहीं है। Now let me tell you exactly what is going to happen. अब जब आप लोग किसी भी Broker के साथ अपना अकाउंट खुलवा लेते हैं और आप यहाँ पे शेयर्स खरीदना चाहते हैं, आप Broker की ऐप पे या प्लेटफॉर्म पे पैसा ऐड करते हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि आपने शेयर्स खरीदे और वो शेयर्स क्योंकि आपको आपके Broker की ऐप पर दिखते हैं, आपको लगता है कि जो शेयर्स हैं वो Broker के पास है, पर ऐसा नहीं होता। जैसे ही आप कोई शेयर खरीद लेते हैं वो शेयर चला जाता है डिपॉजिटरी के पास। इंडिया के अंदर दो डिपॉजिटरीज हैं जहां पे शेयर्स डिपॉजिट होते हैं, एक है cdsl और दूसरी है nsdl, central depository services limited, और दूसरी है आपकी नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरीज लिमिटेड। अब यहां पर आपका जो शेयर है और जो पैसा है शेयर्स का वो स्टोर्ड है यहाँ पे। एक तरीके से आपको अगर ये Broker भाग जाता है तो Broker रिस्पॉन्सिबल नहीं है शेयर्स के लिए, यहाँ पे cdsl और nsdl रिस्पॉन्सिबल आपके शेयर्स के लिए। तो आपको करना क्या होगा, मान लो मैंने एग्जांपल दिया था कि भैया एक करोड़ रुपए के आपने शेयर्स ले रखे हैं मल्टीपल कंपनीज के, तो वो Broker के पास थे ही नहीं। तो अगर Broker चला भी गया, बैंकरप्ट भी हो गया, भाग भी गया, डूब गई कंपनी, किसी भी केस में आपका एक रुपए का भी नुकसान नहीं होगा। आपको करना क्या होगा, बड़ा सिंपल है। एग्जाम्पल दोबारा देता हूं कि मान लेते हैं Zerodha बंद हो गया, ऐसा होगा नहीं बट मान लेते हैं कि Zerodha बंद हो गया। आपको सिंपली क्या करना है, Upstox पे या कोई भी और Broker पे आपने नया demat account खोल लेना है। आपने अपना एक नया demat account खोला, आपने Upstox से सिंपली बात करनी है, वो आपका अकाउंट लिंक कर देंगे जो पुराना cdsl का अकाउंट होगा नए demat account के साथ, और आपको जितने भी आपने शेयर्स खरीदे होंगे आपके नए demat account में दिखने लग जाएंगे। और आप वाइस वर्सा भी कर सकते हैं, Upstox के साथ साथ आप cdsl से भी डायरेक्ट बात कर सकते हैं। और आप ये उस सिचुएशन में भी कर सकते हैं जब आप किसी भी Broker के साथ, कोई भी एग्जिस्टिंग Broker हो सकता है जो पुराने लोगों ने अकाउंट्स खोले हुए हैं, आजकल तो discount ब्रोकर्स आ गए हैं, इनफैक्ट Zerodha और Upstox दोनों ही discount broker हैं। आप मान लो किसी फुल सर्विस Broker के साथ थे और आप वहां पे खुश नहीं हैं, तो आप वहां से भी शिफ्ट कर सकते हैं एक नए Broker के साथ। तो उसके लिए आपको cdsl से बात करनी है, and it is a very simple process, it is not tough, so you can research more about it if you want to do it. But ऐसा होता नहीं है जनरली, बट अगर हुआ तो आपको दिमाग में रखना है कि आपका एक भी रुपया कहीं नहीं जाएगा if you are investing in shares. अब आ जाते हैं हमारे दूसरे सवाल की तरफ, जब हमने बात करी थी कि भैया trading account में हमारे पांच लाख रुपए पड़े हैं, अब आपका ट्रेडिंग बैलेंस पांच लाख रुपए का दिखा रहा है, आप उसे शेयर्स भी खरीद सकते थे, आप ट्रेड भी कर सकते थे। अब इस पांच लाख रुपए का क्या होगा? कंपनी तो बंद हो गई, अब तो आप निकाल नहीं सकते पैसा। भाई डर लगने की वाली बात है, भाई पैसा पड़ा था, आपका हार्ड अर्न्ड money है। सो, यहां पे मैं आपको बता दूं, इन सारे ब्रोकर्स को कौन रेगुलेट करता है? सेबी रेगुलेट करता है। तो securities exchange board of India इसे रेगुलेट कर रहा है। सेबी का एक इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड होता है जो कि ये इंश्योर करता है कि अगर कभी Broker भागा या उसने कोई डिफॉल्ट किया या कोई दिक्कत हो गई तो आपका पैसा सेफ है। कितना, ये मैं आपको बता देता हूं। अप टू 25 लाख रुपीस आप क्लेम कर सकते हो डायरेक्टली सेबी में। आपको सिंपली वहां पे कंप्लेंट रेज करनी है कि भैया इस इस तरीके से आपका Broker भाग गया या कंपनी बंद हो गई, सेबी उसे वेरीफाई करेगा और आपका जो पैसा है वो आपके अकाउंट में आ जाएगा। ये सेबी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। पर अब बात आती है, मैंने यहाँ पे 25 लाख लिखा है, तो 25 लाख तक तो सेबी देख रहा है। अगर आपका 25 लाख से ऊपर अपना trading account में बैलेंस होता है, मान लो 1 करोड़ होता है या 25 लाख से ऊपर कुछ भी हो सकता है, सो उसके लिए सेबी सिर्फ 25 लाख तक ही रिस्पॉन्सिबल है। तो आपको जो एक तरीके से इंश्योरेंस मिल रहा है वो 25 लाख का मिल रहा है। तो अगर आप उससे ज़्यादा अकाउंट बैलेंस रखते हैं तो आप एक अच्छा Broker ही चूज़ कीजिए। बहुत सारे ऐसे ब्रोकर्स हैं जो बहुत छोटे स्केल पे काम कर रहे हैं, आपने नाम भी नहीं सुने, तो do not trust them. मतलब आप किसी भी लालच में मत आइएगा कि कोई Broker आपको कुछ एक्स्ट्रा लालच दे देता है या इनफैक्ट बोलता है कि हम आपको टिप्स प्रोवाइड करेंगे, they they can be anything.
जिनका आपने नाम सुना है, जिनका ब्रांड बना के जो कंपनीज काम कर रही है ना, वो आपके साथ गलत नहीं करेंगी। फॉर एग्जाम्पल, मैं Upstox को रेगुलरली प्रमोट करता हूँ, तो आपका सवाल हो सकता है कि भैया Upstox कितना सेफ है। 2012 में कंपनी शुरू हुई थी मुंबई से। RKSV सिक्योरिटीज इंडिया इसकी पेरेंट कंपनी है, इंडिया प्राइवेट लिमिटेड ये पेरेंट कंपनी है। अगर आपको कभी भी पैसा आता होगा या जाता होगा Upstox पे, तो आपको पता है कि RKSV सिक्योरिटीज इंडिया से आपके पास आता है, और आप जब डिपॉजिट करते हो तब भी आप RKSV में पैसा देते हो। अब बात आती है कि ये जब शुरू हुई थी, इसमें दो लोग हैं, यहाँ पे रवि कुमार और श्रीनी विश्वनाथ, दो लोगों ने इसे शुरू किया था 2012 में। 2018 के अंदर ये कंपनी टॉप 20 की लिस्ट में आ गई थी, टॉप 20 ब्रोकर्स इन इंडिया। और 2018 तक आप विश्वास मानिए एक लाख, आज अब मैं आपको बताऊंगा फिगर क्या है, 2018 तक इनके पास एक लाख भी एक्टिव कस्टमर्स नहीं था, तब भी ये टॉप 20 में थे। 2019 के अंदर एंट्री मारते हैं one and only mister Ratan Tata इस कंपनी के साथ। यहाँ पे इन्हें फंडिंग मिलती है रतन टाटा से, टाइगर ग्लोबल भी इन्वेस्टर है Upstox के अंदर। उसके बाद their journey is non stop. आज 2018 से मैं बात कर रहा हूं कि एक लाख, एक लाख भी इनके पास एक्टिव कस्टमर्स नहीं थे। आज की डेट में ये एक लाख 2021 के अंदर पहुंच चुका है, 40 लाख से ज़्यादा लोगों ने अकाउंट ओपन कर दिया। तो कहाँ एक लाख, कहाँ 40 लाख। अभी Upstox सेकेंड नंबर पर है। आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं कि नंबर वन पे आने में कितना टाइम लगेगा। एंड they are very aggressive, इन्होंने अपना प्लेटफॉर्म सुधारा है, नई ऐप लॉन्च करी है। In fact they are very good with customer relations, customers are highly satisfied. इनकी गूगल ऐप स्टोर पे भी रेटिंग अच्छी है। Therefore I promote Upstox. अगर आप भी चाहते हैं आपका पैसा सिक्योर्ड रहे, सो आज मैंने आपको बताया कि जो कंपनी ब्रांड बना के काम कर रही है उसको आप ट्रस्ट कर सकते हैं। एंड इनफैक्ट आप अपनी भी रिसर्च कर सकते हैं। सो, यहाँ पे मैंने बताया आपके शेयर्स तो 100% सिक्योर्ड है, आप ट्रेड कर रहे हैं, चूज अ गुड ब्रांड। आप छोटे मोटे लालच में मत जाइए। अगर आप ब्रांड को फोकस करेंगे तो आपका पैसा हमेशा सिक्योर्ड रहेगा। That is the main concern. Upstox का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, इनफैक्ट जो भी रेप्यूटेड ब्रोकर्स हैं इंडिया के उनके भी लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सो यहाँ पे कोई ऐसी बात नहीं कि I am just promoting Upstox. जो अच्छे ब्रांड्स हैं I will put the link in the description comment box. आपको सबका USP भी मैं दे दूंगा, जिस पर आप चाहें उस पर आप जाके अपना demat account खुलवा सकते हैं। If you already have demat account then आपको पता है कि आपको किसे ट्रस्ट करना और किसे नहीं करना। सो आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेशनल रही होगी। आप इस वीडियो को प्यार देने के लिए लाइक कर सकते हैं, कुछ सवाल आप नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, अवेयरनेस स्प्रेड करने के लिए इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। यूट्यूब पे इस वीडियो को देख रहे हैं, यू कैन सब्सक्राइब अस, जिससे आप एक भी नई वीडियो मिस ना करें, तो बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए एंड फॉलो कीजिए फेसबुक पे। I will see you in the next video. Till the time you go self made.